हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। आपका REC Bijnor पर कॉलेज रिव्यू हो चुका है। आज REC Banda पे कॉलेज रिव्यू होगा। इसके कट ऑफ, इसके प्लेसमेंट एंड कौन सी कंपनी यहाँ पे विजिट करती है, क्या इसका कट ऑफ जाता है, क्या इसका प्लेसमेंट होता है, कितने एलपीए का प्लेसमेंट लगता है, सारी चीज़ें इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्टली तो इसका एक गवर्नमेंट कॉलेज है, इसका स्कॉलरशिप का आपका कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेकंड क्या है, ये 2010 में इस्टेब्लिश किया गया था, मतलब ये न्यू कॉलेज है। आप समझ लीजिए 2010 का मतलब ये न्यू कॉलेज है और इस्टेब्लिश जल्दी से किया गया है। इसका कैंपस साइज भी 12 एकर्स है, अच्छे कैंपस साइज है, एफिलिएटेड है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम यूनिवर्सिटी से। फिर नेक्स्ट करते हैं, फिर ये यूपीटीयू में रैंक 5 है। फर्स्टली तो आप जान लीजिए यूपीटीयू में आप आरईसी, REC Bijnor को ले लीजिए, बिजनौर को ले लीजिए या मणिपाल को ले लीजिए, ये थोड़ा बहुत वेरी करते हैं एक दूसरे के हर साल, क्योंकि जि-, जिस कॉलेज में जैसा प्लेसमेंट होता है उसके हिसाब से इसका कॉलेज रिव्यू आता है कि टॉप 5 में कौन है, टॉप 4 में कौन है। तो इसको मैंने टॉ-, टॉप 5 पे रखा है क्योंकि इसका प्लेसमेंट पिछली रिकॉर्ड में अच्छा गया था। फिर इसके बारे में बात करते हैं, एलिजिबिलिटी क्या है, एडमिशन प्रोसेस क्या है आपका। फर्स्ट एलिजिबिलिटी क्या है, क्लास ट्वेल्थ आप पास आउट होने चाहिए, math and physics is compulsory, आप नेसेसरी ये सब चीज़ें जानते होंगे। Admission done by the basics of basis of JEE mains rank. Admission क्या होता है, जेईई मेंस रैंक पे होता है, बट काउंसलिंग आपका यूपीसीईटी से होता है। तो काउंसलिंग आप जान लीजिए, एडमिशन जेईई मेंस के होता है और काउंसलिंग यूपीसीईटी से होता है। सेकंड क्या है, और एक चीज़ इसमें डाल लीजिए, यूपीसीईटी का एक एग्जाम होता है, आप लोग अगर जानते नहीं होंगे, यूपीसीईटी का एक एग्जाम होता है, यूपीसीईटी करके एक एग्जाम होता है, उसमें आपको बायोटेक्नोलॉजी कॉलेज मिलते हैं, बायोटेक्नोलॉजी कॉलेज मिलते हैं, और उसको देने पे लैटरल एंट्री भी होती है। लैटरल एंट्री का मतलब बीटेक में आप डायरेक्ट सेकेंड ईयर में एडमिशन ले सकते हो, वो यूपीसीईटी के थ्रू होती है, वो एग्जाम ही यूपीसीईटी के थ्रू होती है। तो आप लोग कंफ्यूजिंग में मत रहिएगा कि बायोटेक्नोलॉजी किससे मिलता है और बीटेक कैसे मिलता है, ये तो हमेशा जानते रहिए कि बीटेक हमेशा जेईई मेंस के रैंक पर मिलता है and biotechnology and BTech lateral entry यानी सेकेंड ईयर का एडमिशन आपको यूपीसीईटी के थ्रू देना होगा। तो यूपीसीईटी का मतलब आप लोग समझ गए होंगे I hope. And UPCET और बीटेक में कौन-कौन सा ब्रांच आता है ये सब आप लोग जानते ही होंगे। तो स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट। कोर्स कौन-कौन सा ऑफर होता है, इसमें सीएससी ब्रांच नहीं होता, आपको पहले मैं बता दूं, कंप्यूटर साइंस ब्रांच इसमें नहीं होता, इसमें आईटी कंप्यूटर साइंस ब्रांच है होता है, सॉरी कंप्यूटर साइंस ब्रांच होता है इसमें, आई, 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 सॉरी पर नो नहीं, आपका कंप्यूटर साइंस ब्रांच नहीं है इसमें, मैंने एक्स्ट्रा लिख चुका है क्योंकि कंप्यूटर साइंस ब्रांच इसमें नहीं आता है, इसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ब्रांच है, आपका आईटी ब्रांच है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन है, सिविल है, मैकेनिकल है और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, और ये आपका भी है इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग। तो स्टार्ट करते हैं, इसके कोर्स ऑफर्स हो गए हैं, आपको समझ लीजिए। इसमें ईसी ब्रांच नहीं होता, ये गलती से मिस्टेक्स हो गई है, ईसी ब्रांच नहीं होता इसमें, सीएससी सॉरी सीएससी ब्रांच इसमें नहीं होता। फिर नेक्स्ट करते हैं कट ऑफ क्या आता है, तो कट ऑफ आपको मैं बता रहा हूँ कितना जाता है इसका कट ऑफ, आप लोग यहाँ से देख सकते हैं कट ऑफ इसका कितना जाता है आपका। तो कट ऑफ इसका प्लेसमेंट यहाँ पे है, कट ऑफ यहाँ से, हाँ कट ऑफ देखते हैं इसका कितना है।
तो इलेक्ट्रिकल देखिए Rajkiya Engineering Collage Banda का इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का कितना गया है, ये, ये आपका है बांदा का है। बांदा का देखिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में शिफ्ट वन में कितना गया आपका, वन लाख के आसपास गया है। यहाँ पे आप लोग यहाँ से डायरेक्ट अच्छे से देख सकते हैं कितना गया आपका, वन लाख के आसपास गया है। ये देखिए one zero nine zero seven lakh, ये क्लोजिंग रैंक है इसकी, और ये ओपन कैटेगरी वाले के लिए है, और ये होम स्टेट कोटा वाले। यहाँ पे कहाँ गया, यस, यहाँ पे क्या है आपका Rajkiya Engineering Collage Banda का यहाँ पे हो गया। उसके बाद इतना एक लाख के आसपास गया है। फिर बीसी बैकवर्ड वालों के लिए कितना गया आपका, बैकवर्ड वालों के लिए इतना गया आपका। फिर उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं, फिर देखते हैं कितना गया है सारे शिफ्ट। हाँ, उसके बाद क्या आता है Rajkiya Engineering Collage Banda का क्या जीरो पॉइंट सेवन थ्री सेवन, मतलब कॉलेज किसके इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में कितना गया आपका, बीसी गर्ल के लिए वन लाख के आसपास गया है। फिर देखिए ये क्या है, एससी गर्ल के लिए फोर लाख के आसपास है क्लोजिंग रैंक, फोर लाख से स्टार्ट हुआ, इतने पे ही क्लोज हो चुका है इसका क्लोजिंग रैंक इतना ही। फिर इसके बाद आईटी का सबसे ज़्यादा है यहाँ पे, आईटी का यहाँ पे सबसे ज़्यादा है, आईटी का थ्री लैक्स के टू लैक्स के आसपास है। फिर बीसी वाले के लिए यह नाइन्टी थाउजेंड के आसपास है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद मैकेनिकल का है, उसके बाद स्क्रॉल करते आते हैं, देखते हैं किसका किसका है। फिर सिविल इंजीनियरिंग का है, सिविल का टू लैक्स के आसपास गया है, वन लाख के आसपास, वन लाख, वन लाख, यहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड एस सी क्या है, ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग के गया है। मतलब यहाँ पे देखिए खाली का मतलब है कि कितना गया अभी, ये मतलब सीट ही नहीं फुल हो पाए हैं इसलिए वैकेंट किए हैं। फिर फिर आपका स्क्रॉल करके आते हैं, फिर देखते हैं बांद, यहाँ पे आपका बिजनौर आ गया है, ये सॉरी बिजनौर का मैंने बता दिया है, बांदा का इतना ही है, आई होप सॉरी, बांदा का आपका कितना है, इतना ही है, आप देख सकते हैं। ये फोर्थ राउंड के कट ऑफ के बारे में है सारे, इसमें आईटी होते हैं, मैंने बोला सीएस नहीं होते, यहाँ पे पहले बता चुका हूँ मैंने आपको, सीएस नहीं होते। एंड देखिए इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी क्या है, एकदम अच्छे से आपको एकदम एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन इसके थ्रू दे रहा हूँ, क्योंकि ये यूपीसीईटी द्वारा जो निकाले गए हैं सारे काउंसलिंग वगैरह, ये इसके बारे में है सारी चीज़। तो कट ऑफ आप देख सकते हैं, कट ऑफ इसका आपका कितना जा रहा है, आपका कट ऑफ आपका कट ऑफ कितना जा रहा है आपका वन लाख के आसपास जा रहा है। तो वन लाख के आसपास आपका इसका कट ऑफ है यहाँ पे। हाँ, कट ऑफ क्या है, वन लाख के आसपास है इसका कट ऑफ। और उसके बाद प्लेसमेंट के बारे में बात करते हैं, तो प्लेसमेंट आपका यहाँ से देख सकते हैं कितना है प्लेसमेंट। तो प्लेसमेंट हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। पहली बात तो यहाँ पर आप जान लीजिए कितना प्लेसमेंट जाता है, फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट के आसपास क्या है इसका प्लेसमेंट रिकॉर्ड है। मतलब पहले फिफ्टी था, इसमें इस समय थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, सिक्सटी परसेंट इंक्रीज हुए हैं। और ऑफर कितना है, nine L P S, nine L P A से टेन एल पी, मतलब नाइन लाख से टेन। तो placement nineteen, two thousand nineteen twenty का देखते हैं कितना है प्लेसमेंट रिकॉर्ड इसका। प्लेसमेंट रिकॉर्ड इसका स्टार्ट हो गया। तो प्लेसमेंट रिकॉर्ड देखिए एस सी एल कंपनी आई है, आई बी एम कंपनी आई है, रिक्वायरमेंट क्या दिया रिक्वायरमेंट एस सी एल कंपनी का। देखिए आई टी सेक्टर का कुछ ज़्यादा है, मैं आपको टोटली दिखा रहा हूँ। आईटी सेक्टर का बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। सचिन कुमार देखिए IT sector, IT E branch के भी बहुत सारे गए हैं, आईटी के भी गए हैं, ई इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग के भी बहुत ज़्यादा है। आईटी के यहाँ पे सबसे ज़्यादा गए हैं, बायजूस वगैरह आईटी के ही लिए हैं। देख सकते हैं आप प्लेसमेंट रिकॉर्ड, ये सब प्लेसमेंट है इनके। आईटी, आईटी देख लीजिए, ई और आईटी के बहुत ज़्यादा हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप I T I E branch यहाँ से चूज़ करें, क्योंकि और सब में प्लेसमेंट यहाँ पे बहुत ज़्यादा कम है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में है बहुत ज़्यादा नहीं है, IT का कुछ ज़्यादा ही है यहाँ पे। तो IT में आप I hope आप लोग IT में लीजिए, क्योंकि IT और मैकेनिकल इंजीनियरिंग और ये तीन ही दिखे रहे हैं जो अच्छे से हैं। सबसे ज़्यादा IT है और दूसरे सेकंड नंबर पे ई ई ब्रांच है। तो आप लोग समझ सकते हैं किसमें सबसे ज़्यादा होगा आपका। तो यहाँ पे मैंने एकदम अच्छे से आपको दिखाया है क्या चीज़ कौन से हिसाब से है। फिर उसके बाद प्लेसमेंट आपको समझ में आ ही गया होगा, प्लेसमेंट मैंने आपको बता ही दिया होगा और प्लेसमेंट आपका कितना गया है। उसके बाद आपको देखिए यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर के आपके बारे में बात करते हैं, फीस स्ट्रक्चर कितना है इसका आपका। तो फीस स्ट्रक्चर आपका यहाँ पे दिखा रहा हूँ मैं, ये फीस स्ट्रक्चर है यहाँ पर आपका। फीस स्ट्रक्चर ट्यूशन फीस क्या है इतना चालीस हज़ार है, चालीस हज़ार ट्यूशन फीस है। और उसके बाद रजिस्ट्रेशन फीस, उसके बाद सारी चीज़ें मिला के यहाँ पे टोटली कितने हुए forty fifty four thousand and three hundred के अप्रॉक्स हुए हैं। और ये सेकेंड मतलब सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के या फर्स्ट ईयर के इतने फीस हैं। उसके बाद hostel fees ninety six nine hundred six nine thousand six hundred के आसपास है। मतलब इसका हॉस्टल फीस बहुत ज़्यादा कम है, हॉस्टल फीस बहुत ज़्यादा कम है। आपको अगर फ़ी वेवर सीट मिल जा रहा है, T F W T F W करके आता है क्या कि एफ ई डब्ल्यू करके आता है, फीस वेवर सीट होता है एक, अगर आपको मिल जाता है तो उसमें आपको क्या होता है ट्यूशन फीस आपको नहीं देना पड़ रहा, सिर्फ नाइन थाउजेंड में आपका कंप्लीट हो जाएगा। और इसका प्लेसमेंट भी अच्छा खासा है, नाइन लैक्स के आस से लेकर टेन लैक्स के आसपास है, मैंने अभी बताया है आपको। तो फीस स्ट्रक्चर आपका हो गया, क्या क्या हो गया आपका, कट ऑफ मैंने बता ही चुका, कट ऑफ कितना जा रहा है इसका, कट ऑफ वन लाख के आसपास जा रहा है, सॉरी वन लाख के आसपास जा रहा है। तो यहाँ पे वन लाख से टू लैक्स के आसपास गया है, मैकेनिकल में थ्री लैक्स के आसपास गया था। उसके बाद यहाँ पे कंप्यूटर साइंस ब्रांच नहीं होते, मैंने पहले बता दिया था, और इसके बारे में सब कुछ आप लोग जान लीजिए। फिर उसके बाद प्लेसमेंट मैंने बता ही दिया था कौन कौन सी कंपनियाँ यहाँ पे, एस सी एल कंपनी आती है, बायजूस भी आती है, अनअकैडमी भी आती है, है बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो नाइन लैक्स टेन लैक्स एवरेज में थ्री पॉइंट फोर लैक्स के आसपास जाती हैं। फिर उसके बाद फैसिलिटीज़ क्या है, लाइब्रेरी है, हॉस्टल है, कंप्यूटर सेंटर, वाईफाई है, बॉयज़, मतलब सारे ऑल नेसेसरी थिंग्स आपको, ambulance, bank support, canteen, gym, सारी चीज़ आपको मिल जाएंगे, गर्ल हॉस्टल से लेकर बॉयज़ हॉस्टल तक। तो I hope आपको ये चीज़ें सारी समझ में आई है। मैंने एकदम एग्जैक्ट डाटा लिया है ए पी जे अब्दुल कलाम के थ्रू और सारी चीज़ें मैंने आपको दिखाई और प्लेसमेंट में दिखा दिया। अगर मेरा मानना है अगर आप ई ई ब्रांच ले रहे हैं, IT branch ले रहे हैं यहाँ पे, तभी आप आइए। अगर आप इन दोनों को ब्रांच के अलावा और कोई ले रहे हैं तो, या एम ई मान लीजिए, एम ई क्या क्या है आपका सेवेंटी फाइव परसेंट अच्छा ही है। सबसे ज़्यादा आपका ये जो इसमें हंड्रेड परसेंट यही है, सारे सीट लेके गए हैं और बोल रहा है फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट के आसपास क्या है, आ, समझ लीजिए कंपनियाँ यहाँ पे विजिट करती हैं और सारे लोग आ, सबका सिलेक्शन नहीं हो पाता, जिसका इंटरव्यू अच्छा गया वो अच्छा सिलेक्शन है, मतलब फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट इसको आप समझ फाइव स्टार में से थ्री स्टार के अप्रॉक्स आप दे सकते हैं। एंड उतना अच्छा नहीं है पर मैं बोल सकता हूँ, लेकिन कैंपस साइज सब बड़े हैं या नया कॉलेज है इसलिए कंपनियाँ कम आती हैं। धीरे धीरे सारी कंपनियाँ यहाँ पे आएंगी इसके परफॉर्मेंस के हिसाब से। तो अगर आप यहाँ पे IT या ई ई या एम ई ब्रांच लेते हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई हो। तब तक के लिए okay, bye, have a good day.